नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Anjali News Corner में। मैं हूं आपकी वही अंजलि। माना कि एक मुद्दत हो गई है उसे देखे हुए, पर किताबों पे धूल जमने से कहानी कहाँ बदलती है। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी ओर से ढेर सारी शुभकामनाएं और बधाई हो। तो चलिए शुरू करते हैं। कामयाब इंसान भले ही खुश ना रहे, खुश रहने वाला इंसान कामयाब जरूर होता है। कामयाब लोगों के चेहरे पर दो चीजें होती हैं, एक साइलेंस और दूसरा स्माइल। जीतने के लिए आपका जिद्दी होना जरूरी है। अगर आप असफलता से डरते हैं तो आप सफल होने के लायक नहीं। सही समय कभी नहीं आता है, जो समय अभी है वही सही समय है। हर तरफ अंधेरा छाए होने की दुहाई देने के बजाय अपनी आंखों पर से पट्टी हटाने का यत्न कीजिए। कई बार मन करता है हार मान लूं, लेकिन बाद में याद आता है अभी तो मुझे बहुत से लोगों को गलत साबित करना है। कोशिश करें कि सफल व्यक्ति ना बने बल्कि मूल्यवान व्यक्ति बने। जिस व्यक्ति ने कभी गलती ही नहीं की उसने कभी कुछ नया करने की कोशिश भी नहीं की। अच्छे इरादों से की गई मेहनत कभी बेकार नहीं जाती। आगे बढ़ने के लिए हमेशा अपने बनाए रास्तों को ही चुनिएगा, यही सबसे बेहतर है आपके लिए। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है शुभ रंग यानी कि लकी कलर रहने वाला है आज का बैंगनी, और लकी जो नंबर है वो रहेगा नौ। आज का दिन आपके लिए धैर्य और शांति के साथ काम करने का हो सकता है। कुछ मामलों में आपको गलत इन्फॉर्मेशन मिल सकती है, ऐसा हो सकता है, या फिर किसी बात को समझने में आपसे ही कुछ भूल हो जाए। लोगों से कोई गलती भी हो सकती है आपको समझाने में। ऐसा कुछ माहौल आज आपके दिन में लगा रहेगा। इस कारण जो है थोड़ा तनाव तो पैदा होगा ही, वो तो नॉर्मली बात है। आज आपको चीज़ों को शांति से हैंडल करना पड़ेगा, हड़बड़ाहट से नहीं। अविवाहित लोगों के लिए सितारे कहते हैं कि आज अगर आप अपने लिए किसी साथी का चयन करते हैं, सोच रहे हैं, तो उसमें समझदारी से फैसला लेना होगा, वरना आगे जाकर आपको ही प्रॉब्लम होगी। इसीलिए ज़रा है कुछ राय भी ले सकते हैं। अगर कोई विवादित संपत्ति से रिलेटेड मामला चल रहा है आपका, तो किसी के मध्यस्थता, किसी के किसी बंदे के कारण जो है वो हल हो सकता है। इस पर अपना जो ध्यान बस फोकस रखिएगा। संतान की शिक्षा और कैरियर से संबंधित किसी इम्पॉर्टेंट फैसले पर भी विचार विमर्श होगा। अचानक में कुछ ऐसे खर्चे आ सकते हैं जिन पर कटौती करना संभव हो सकता नहीं है। आर्थिक स्थिति कमजोर ही रहेगी, लेकिन इस समय धैर्य बनाकर भी रखना होगा। आज नज़दीकी रिश्तेदार के साथ संबंध में थोड़ी कटुता आ सकती है, ऐसे सितारे कह रहे हैं आपके।
इसी के साथ ही आज का दिन आपके लिए लाभ कमाने का और धन आगमन होने का भी हो सकता है। आपको पुराने इन्वेस्टमेंट से काफ़ी अच्छा लाभ मिल सकता है। फिर भी नए काम करने से पहले उस पर किसी एक्सपर्ट की राय ले लीजिए। आपको इस समय अपनी हेल्थ का भी ध्यान रखना है, ये बहुत ज़रूरी बात है। कुछ लोग काम से ब्रेक लेकर अपने परिवार के साथ कहीं बाहर भी जा सकते हैं, ऐसा प्रोग्राम बना सकते हैं या फिर उनके साथ समय बिताने की योजना बना सकते हैं, तो ये बहुत ही बढ़िया रहेगा क्योंकि परिवार के साथ समय आजकल लोग कुछ कम ही स्पेंड करते हैं। इसीलिए अपने परिवार के साथ ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड करने के बारे में सोचना चाहिए, ज़रूर करें, इससे उनको बहुत ही बढ़िया लगेगा, स्पेशली आपके पेरेंट्स को और दादा दादी को। आज किसी भी काम में बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत पड़ेगी, ऐसे कुछ काम हो सकते हैं, लेकिन इस मेहनत से सुखद परिणाम भी मिलेंगे। इसलिए पूरे मनोयोग से अपने कामों के प्रति समर्पित रहें, चाहे वो लेडीज़ हैं, बच्चे हैं, विद्यार्थी वगैरह हैं, या फिर अब जॉब कर रहे हैं, बिजनेसमैन हैं, तो इन सबों को जो है मनोयोग के साथ, पूरी निर्धरता के साथ, पूरी जो है आपको रूल एंड रेगुलेशन के साथ काम करना चाहिए। स्टूडेंट्स की भी पढ़ाई या कैरियर से रिलेटेड किसी समस्या का हल मिल सकता है। आज बच्चों की कोई जिद या अड़ियल रवैया आपकी परेशानी का कारण बनेगा, इसलिए परिवार में अनुशासन, डिसिप्लिन बनाकर रखिएगा। अपरिचित व्यक्तियों पर बिल्कुल भरोसा मत कीजिएगा, बहुत ही बड़ा नुकसान हो सकता है, धोखे का शिकार हो सकते हैं, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। आज बात करते हैं बिजनेस और करियर की। तो बिजनेस और करियर कहता है कि आज व्यवसाय के प्रति किसी प्रकार की लापरवाही मत बरतिएगा। इस समय जो ग्रह गोचर है वो तो आपके पक्ष में है ही, आपको कोई बड़ा ऑर्डर भी मिल सकता है। सरकारी जो लोग जॉब करते हैं उनको जो है किसी काम से यात्रा करनी पड़ सकती है, आउट ऑफ स्टेशन जाना पड़ सकता है। इसी के साथ ही आज करियर में छोटे कारोबार आपको मुनाफा दिलवा सकते हैं। किसी भी चीज़ में इन्वेस्ट करने से पहले रिसर्च ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, पुराना जो आपने इन्वेस्ट किया हुआ था शेयर्स मार्केट में, उसमें आपको जो है बहुत ही हद तक फ़ायदा मिल सकता है, तो ज़रूर इस बात पर आपको फोकस करना चाहिए आज के दिन। अभी अपनी कार्यक्षमता और प्रतिभा को साबित करने के लिए बहुत ज़्यादा संघर्ष और परिश्रम की ज़रूरत है। व्यवसाय में चुनौतियों का सामना भी करना पड़ेगा। राजनीति से जुड़े किसी व्यक्ति से आज मुलाकात हो सकती है जो आपको बहुत ही लाभ दे सकता है। अगर आपके काम में कोई अड़चन आ रही है तो वो जो व्यक्ति है जो पॉलिटिक्स से जुड़ा हुआ है वो आपकी काफ़ी हद तक मदद कर सकता है, तो आप उनकी मदद लेने के झिझकिएगा मत, बस मदद ले लीजिए। आज आपकी टीम के साथी के साथ कोई गलत फहमी हो सकती है। शांत रहना आपके लिए बहुत ही बढ़िया रहेगा। चीज़ें इससे जो है काफ़ी हद तक बेहतर देखने को मिल सकती है। बाकी का जो दिन है वो सितारे कहते हैं कि मिला जुला साबित हो सकेगा, यानी कि आपको मुनाफा भी होगा और खर्चा भी हो सकता है, तो इस चीज़ के आज बैलेंस बना रहेगा। बाकी सब कुछ बढ़िया कहा जा रहा है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के लव लाइफ के बारे में।
तो आज की लव लाइफ में सितारे कहते हैं कि ज़्यादा व्यस्तता और थकान की वजह से आज पारिवारिक लोगों को समय अगर नहीं दे पाएंगे तो आपसे नाराज़ हो जाएंगे, लेकिन जीवन साथी का सहयोग आपकी इच्छा शक्ति को मजबूत लगातार बनाता रहेगा, वो आपके हर कदम पर साथ रहेंगे। आपका साथ ही आपके भविष्य को प्रभावित करेगा। बेहतर तो होगा कि किसी साथी का चयन समझदारी से कीजिएगा। अगर आप शादीशुदा हैं तो आपको जो है आज अपने परिवार को संभालने की ज़रूरत है। दोनों मिलकर आप अपने घर के माहौल को ज़्यादा बेहतर और बढ़िया बना सकते हैं, जिससे आप जो अपने पेरेंट्स को भी खुश कर पाएंगे। और याद रखिए, हमेशा उनका ख्याल रखिएगा, क्योंकि उनकी वजह से तो आज आप इस समय पर सब कुछ कर रहे हैं। आप स्टैंड हैं तो केवल उनकी वजह से, तो उनका जो है ध्यान रखें, उनकी इज्जत कीजिएगा। साथ ही में आज आपका साथी चाहता है कि आप उनकी देखभाल भी करें, उन्हें स्नेह दें और उन्हें आपके साथ बहुत ही बढ़िया महसूस होगा इस चीज़ का। किसी बाहरी व्यक्ति के हस्तक्षेप की वजह से घर में कुछ गलत फहमियां हो सकती है। आपकी थोड़ी सी समझदारी वातावरण दूषित होने से बचा सकती है, तो ये ज़रूर करेगा। बात करते हैं आज के स्वास्थ्य के बारे में। तो स्वास्थ्य कहता है कि गैस और बदहजमी की वजह से जोड़ों का दर्द भी हो सकता है। इसका कारण होगा कि आप खा पी कर बैठ जाते हैं, चलते फिरते नहीं हैं। तो ज़रा अपने फिजिकल रवैये को ठीक कीजिए, चलना फिरना शुरू कीजिए और हो सके तो एक्सरसाइज और वॉकिंग शुरू कीजिए, बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। योग आजमाने का अच्छा समय है, शारीरिक स्फूर्ति इसमें बनी रहेगी। कई लोगों को जो है दांतों का दर्द हो सकता है। इसी के साथ ही आज शारीरिक और मानसिक थकान भी होगी। काम की अगर कोई काम ज़्यादा है तो उसकी वजह से ये हो सकता है, ये नेचुरल बात है। बीच बीच में बस आराम फरमाते रहिएगा, मैं तो यही कहूँगी। तो चलिए बात करते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो आज आपके लिए विशेष उपाय रहेगा कि आज आपको जो है महालक्ष्मी का जो है व्रत की कथा पढ़नी चाहिए। हो सके तो आज आपको जो है गरीबों में गुप्त रूप से दान भी करना चाहिए। साथ ही में आज घर में टूटी फूटी चीज़ों को बाहर निकाल दीजिए और हाँ, अगर अब घड़ी भी रुकी हुई है तो उसको ज़रा चलाना शुरू कर दीजिए, क्योंकि इससे जो है नेगेटिव माहौल बना रहता है, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। धन्यवाद।